ग्राम बकायन में रहने वाली मीनावाई जिसके बच्चे पांचमी कक्षा में पढ़ते हैं और विनीता हेरवार जो कक्षा पांचमी पढ़ती है मध्यान भोजन को लेकि इस स्कूल में समस्या चल रही है माध्यमी की स्कूल और प्रात्मी की स्कूल बकायन जहां 101 माध्यमी की स्कूल में और सो बच्चे प्रात्मिक स्कूल में पढ़ते हैं शिक्षक अधिकार अधिनियम बनने के बाद भी यहां मध्यान भोजन जो की 15 जुन से शुरू हो जाता है आज 20 जुलाई तक यहां सिर्फ दो दिन खाना बटा है मध्यान भोजन का उसके बाद इतने कुल आते हैं और उनको जो अधिकार है उनका खाना का तो उनको बो नहीं मिल रहा है शाही डंग से और मीनु कर नुषार से भी कभी नहीं दो दो घर से बना कि लाती है तो हम लोग बात किलेगा तो उन्हें हम लोगों कूपर गरम सबजी पेंगी इसलिए आप लोगों के परसाज जी किसने फेकी? अध्याथना कुन थी बाहन. तो क्यों फेकी? उसको हम लोगों को निकालना चाहती है, इसलिए. कहां से निकालना चाहती है? हम उसे, अलग करना चाहती है. आप इसकूल कब से आ रहा है हैं, मेटा यहां? एक तारिक से. इतने दिनों के बीच में, आपको कितने दिनी स्कूल से खाना मिला? एक दिन. आपके स्कूल में प्रधान आचारी है, जो मास्टर होता है, हेड मास्टर कौन है? कुर्बान सीचार. तो आप लोगोंने कभी उनसे सिखायत की? और जो लोग अगर सिखायत करते हैं, तो उनका क्या है, आप क्या सुनते हो? सिकायद करने वाले का मुख है पोचा स्पीवकी से कुछ भी बोल सकता है। आप चाहते हैं सब क्या यहां का जो माध्यान वोजन है वो शुरू हो। आप बिल्कुल चाहते हैं जिसकाल आप बच्चों को मिलें। यह समुनी बनाता है तो दूसरा समुन को बदं के दिया जायता कि बच्चों का नुक्सान नहीं। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है कि जो उलंगन यहां हो रहा है सिक्चा का अधिकारा दीनियम द्वारा वो ना हो उस पे बदला हो। बदलाओ के लिए जो हमारे छेत्र बिलोक बैटियागड की कारिपालन अधिकारी महोदिया जी है वो है स्रीमती रानुजेन जी जिनका फोन नंबर है संतानवे त्रेपन जीरो साग जीरो दो बाइस। देखने वाले सबीस रोताओं से मेरी अपील है कि बदलाओ के लिए फोन करें और अपना दवाओ बनाएं मैं ग्राम बकाइन से आर्तिवालमीक इंडिया अनहाट के लिए